भुज से चलकर बरेली जाने वाली आला हजरत ट्रेन का अराइवल हो चुका है। में पहुंच चुके हैं हरियाणा स्टेट के रेवाड़ी जंक्शन में। ब्रेड पकौड़ा, तो चलिए करते हैं इसको टेस्ट, कैसा है इसका टेस्ट। Hello नमस्कार, जय हिंद साथियों। तो दोस्तों आज हम एक और नई train journey आपके लिए लेकर आ चुके हैं। आज हम 14312 भुज से चलकर बरेली जाने वाली आला हजरत एक्सप्रेस का सफ़र करने जा रहे हैं।
कृपया ध्यान दीजिए, न्यू भुज से आने वाली बरेली को जाने वाली 14312 न्यू Bhuj Bareilly Ala Hazrat express.
हमारे आला हजरत एक्सप्रेस जो भुज से चलकर बरेली जाने वाली है वो प्लेटफॉर्म नंबर आबू रोड के 1 पर पहुंच चुकी है। तो आज हमारा कोच है S2, उसमें साइड लोअर हमें बर्थ मिला है। तो चलिए चलते हैं। दोस्तों टाइम से 3 मिनट की देरी से आला हजरत एक्सप्रेस आबू रोड से रवाना हो चुकी है। दोस्तों ये ट्रेन 1529 किलोमीटर का सफ़र 45 स्टॉप के साथ करीब 28 घंटों में तय करता है। तो आला हजरत एक्सप्रेस ने 629 किलोमीटर की दूरी तय करने के बाद अपने 13वें स्टॉप फालना पहुंच चुके हैं, स्टेशन कोड FA।
जब हमारी आँख खुली तब उसी वक्त ट्रेन का हॉकिंग हुआ, तो हमने देखा कि भोपाल एक्सप्रेस निकल रही थी। तो भोपाल एक्सप्रेस को देखिए आप।
Hello friends, good morning. तो दोस्तों सुबह हो गई हमारी चाय के साथ, तो लेते हैं चाय को, टेस्ट करते हैं चाय का कैसा है टेस्ट।
ये देखिए किशनगढ़ रेलवे स्टेशन का कुछ ऐसा नज़ारा है। सुबह के 6:39 हो चुके हैं, ट्रेन 10 मिनट डिले पहुंची है। भुज से दोस्तों 913 किलोमीटर का सफ़र तय कर हमारे 19वें halt Phulera junction, station code FL। Friends हमारा कोच था S2, लेकिन S2 काफ़ी पीछे था, इसलिए हम हमारे फ्रेंड के पास S11 में आ गए। उस सीट को छोड़ के हम S11 में शिफ्ट हो गए, क्योंकि वो S2 सबसे एंड वाला था कोच, उसमें हम आपको कुछ व्यू भी नहीं दिखा पा रहे थे। तो फ्रेंड्स Bhujj express के 21वें स्टॉप पर हम आ चुके हैं राजस्थान की राजधानी जयपुर। करीब 970 किलोमीटर की दूरी तय करने के बाद 21वां स्टॉप है राजस्थान की राजधानी जयपुर। जयपुर जंक्शन पर अभी हम पहुंचे हुए पिंक सिटी ऑफ इंडिया। तो यहाँ पर मॉर्निंग ऑन टाइम पहुंची है, 8:15 बजे का टाइम है। तो जयपुर के प्लेटफॉर्म नंबर 1 पर आपको जन आहार भी मिल जाएगा, जिसमें आप अलग अलग प्रकार की थाली खा सकते हैं। साथ ही यहाँ पर आपको नाश्ते में समोसे, पफ वगैरह बहुत सी वैरायटीज़ यहाँ पर मिल जाएगी। तो यहाँ पर हमने गर्मा गर्म ले लिए हैं समोसे। तो अब समोसे का करते हैं टेस्ट, कैसे है समोसे यहाँ जयपुर के। जयपुर मेट्रो का ट्रैक। तो फिलहाल हम जयपुर जंक्शन से निकल चुके हैं। ऑन टाइम ट्रेन यहाँ से निकली है आला हजरत गांधीनगर जयपुर। अभी दोस्तों हम गांधीनगर जयपुर रेलवे स्टेशन से आगे बढ़ चुके हैं। अभी हमें एक क्रॉसिंग होने वाला है पूजा सुपरफास्ट एक्सप्रेस, जो जम्मू तवी से अजमेर चलती है। तो एंजॉय करिए आप इस क्रॉसिंग को।
1031 किलोमीटर का सफ़र तय करने के बाद राजस्थान के दौसा पहुंच चुके हैं। ऑन टाइम ट्रेन दौसा पहुंची है। दौसा का स्टेशन कोड है DO और इसके नंबर ऑफ प्लेटफॉर्म की बात करें तो 2 प्लेटफॉर्म है। तो 2 मिनट के स्टॉपेज के बाद ऑन टाइम यहाँ से आला हजरत रवाना हो चुकी है दौसा से। आप देखिए दौसा डिपार्चर। तो दोस्तों 1195 किलोमीटर की दूरी तय करते हुए अभी हम हरियाणा स्टेट में पहुंच चुके हैं। हरियाणा स्टेट के रेवाड़ी जंक्शन में। रेवाड़ी जंक्शन की बात करें तो ये बड़ा प्लेटफॉर्म माना जाता है और ये हरियाणा के अंदर आता है। ये रेवाड़ी जंक्शन जाने के बाद का आप नज़ारा देखिए। ओवरऑल अगर इस ट्रेन के रफ्तार की बात करें तो बहुत ही शानदार रफ्तार। फ्रेंड्स 1246 किलोमीटर की दूरी तय करने के बाद अभी हम गुड़गांव स्टेशन पर पहुंचे हैं। गुड़गांव पहुंचने का टाइमिंग 1:36 ऑन टाइम ala hazrat express पहुंची है। तो फिलहाल दोस्तों 1263 किलोमीटर का सफ़र तय करते हुए हम दिल्ली कैंट स्टेशन पर पहुंच चुके हैं। यहां पर इसका 2 मिनट का स्टॉपेज है।
देखिए जब दिल्ली में पहुंचते हैं तो मकान रेलवे पटरी के पास पास बने हुए हैं, यानी रेलवे की ज़मीन के ऊपर आप देख सकते हैं मकान बिल्कुल सटे हुए हैं। रेलवे पटरी पर बच्चे खेल रहे हैं, यानी देखिए अब दो पटरियों के बीच में बच्चे कैसे खेल रहे हैं। भुज से चलकर बरेली जाने वाली आला हजरत एक्सप्रेस ने 1273 किलोमीटर का सफ़र करने के बाद अभी हम दिल्ली सराय रोहिला स्टॉप पर पहुंचे हैं और 2:11 पर पहुंचे हैं। यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है। साथ ही मेरे पीछे आप देख पा रहे होंगे डबल डेकर ट्रेन यहाँ पर खड़ी हुई है। तो चलिए हम आपको दिखाते हैं departure.
Jaipur Delhi.
Jaipur Delhi Sarai Rohilla double decker वातानुकूलित कुर्सी यान।
এটা থেকে সাদা দেখে जाते हो सब এটা। हाँ, सब ठंडा पानी।
देखिए अभी हम दिल्ली सराय रोहिला से निकल गए तो आप देखिए दिल्ली में ये बिल्कुल पटरियों के नज़दीक में देखिए लोग रहते हैं, झोपड़पट्टी के तरीके से कह सकते हैं आप, बिल्कुल क्लोज से ट्रेन गुजरती। लखनऊ नई दिल्ली। तो दोस्तों 1277 किलोमीटर की जर्नी करने के बाद अभी हम ओल्ड दिल्ली दिल्ली जंक्शन पहुंच चुके हैं और आज का हमारा सफ़र यहीं तक था। तो आज की जर्नी हमने आपको भुज से चलकर बरेली जाने वाली आला हजरत एक्सप्रेस आपको आबू रोड से दिल्ली तक का पूरा सफ़र करवाया है। ओवरऑल इस जर्नी काफ़ी बेहतरीन हुई है। और दोस्तों आप ऐसे ही हम नई नई जर्नी देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें।